हेलो एवरीवन तो सब कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हमारा फटाफट मूड किया कि हम लोग जाते हैं बाहर और बाहर आज का खाना होगा। तो मैंने कुछ जल्दी जल्दी Indo western kind of dress wear कर लिया, जो कि आप देख सकते हैं कि मैंने कैसा वियर किया। तो yes it is in Begusarai you can see the ambience ये है काके दी हट्टी। और इसका एम्बियंस इतना सुंदर था कि आई वॉजेंट एक्सपेक्टिंग कि मतलब इतना सुंदर होगा। तो हमने स्टार्टर्स में ये ऑर्डर किया, सिजलर ऑर्डर किया था, जिसमें तीन चार तरह के कबाब्स थे। हरा भरा कबाब हो गया, मशरूम कबाब हो गया और सोया चाप और ये सब था। और अम्मू भी देखे, जो अम्मू कभी खाता नहीं है खाना, वो मतलब स्टार्टर था वो उसने खाया। <laughs> मतलब अगर उसने खा लिया मतलब समझो कि ये खाना टेस्टी है तभी वो खा रहा है। एंड ही वॉज़ इंजॉइंग. और मेरे साथ मेरे हस्बैंड, मेरे भाई गए थे साथ। और तो यार कभी-कभी बाहर खा लेना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं है कि हमेशा खाना चाहिए, बट कभी-कभी अपने मूड को चेंज करने के लिए बाहर भी जा कर के एंजॉय करना चाहिए। हमारा मूड थोड़ा चेंज हो जाता है और मज़ा भी आता है, बच्चों को भी साथ में मज़ा आता है, फैमिली के साथ कभी-कभी गेट टुगेदर सप्ताह सप्ते में, वीक में एक बार तो मतलब जाना चाहिए। तो हम आ, गए थे और काके दी हट्टी का मुझे मतलब स्टार्टर बहुत ही अच्छा लगा, एम्बियंस भी काफ़ी अच्छा था। और in Begusarai this kind of restaurant in that small town is a huge huge kind of thing. और uh, लेकिन बहुत ही सुंदर बनाया गया है। और मैं यहाँ फ़ोटोज़ क्लिक करा रही थी अपने हस्बैंड को, बोली मैं मेरा एक आध फ़ोटो तो खींच ही दीजिए, क्योंकि मेरा फ़ोटोज़ जल्दी कोई नहीं खींचता, मैं खुद ही अपना फ़ोटोज़ खींचती हूँ। <laughs> लेकिन ये वाला एक आध जो मैं यहाँ पर पोजेस दे रही हूँ, मैंने जल्दी जल्दी कर दिया, क्योंकि हमारा हमने मेन कोर्स ऑर्डर कर दिया था और मेन कोर्स आने वाला था, तो उन्होंने जल्दी जल्दी मेरा फ़ोटो खींच दिया। और यहाँ पर आया हमारा मेन कोर्स, जिसमें हमने आ, आ, हमने ये किंग ऑफ द naan मंगाया था, जिसके लिए काके दी हट्टी फेमस है। और दिल्ली में भी आपने नाम सुना होगा, मुंबई में भी नाम सुना होगा, लखनऊ में बहुत जगह पे आ, काके दी हट्टी है और बेगूसराय में भी अब आ चुका है। तो हमने सब्जी में मंगाया था, आई थिंक वो पनीर कढ़ाई था और मशरूम मसाला था। और इट वाज चैलेंजिंग, मैं देखकर घबरा गई थी कि यार हम लोग ऐसे कैसे इसको फिनिश करेंगे। मैंने उन्हें पहले ही ऑल द बेस्ट कह दिया था, क्योंकि मुझे लग मैं समझ गई थी कि हम लोग से तो ना हो पाएगा भाई, मेरे से तो ना हो पाएगा, आप दोनों स्टार्ट करो, मुझे थोड़ा सा दे देना। मैं एक्चुअली नान की कुछ ज़्यादा मतलब प्रेमी नहीं हूँ, बट ये मतलब ये जो नान था वो कुछ अलग तरह का था मतलब मुझे लगा था थिक वगैरह टाइप का होगा तो मुझे नहीं पसंद आएगा, लेकिन it was yum. So I think ये जो किंग ऑफ the naan है वो कम से कम चार से पाँच लोग तो आप लेकर ही जाना, तभी आप खा पाओगे <laughs> किंग ऑफ the naan. और मुझे मतलब बहुत ही टेस्टी लगा, दोनों सब्जियां भी काफ़ी टेस्टी थी और नान भी काफ़ी टेस्टी था। और लास्ट में हमने एक शेक ऑर्डर कर लिया ताकि मतलब अम्मू अच्छे से पी ले, उसका पेट मतलब भर जाए। तो लास्ट में अम्मू ने भी पी लिया। ज़रूर आप भी विज़िट करना। Thank you for watching.